Hello friends and welcome back to my channel. So friends, अगर आप सफ़ेद बालों से छुटकारा पाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके बाल जो है ना वो ताउम्र काले ही बने रहें, तो उम्र भर के लिए बालों को अगर काला बनाए रखना चाहते हैं तो मैं आप लोगों के साथ में आज बहुत ही अच्छा सा घरेलू DIY home remedies share करने वाली हूँ, जिससे कि आपके बाल आप अपने उम्र भर के लिए काले बनाए रख सकते हैं। वैसे तो मैंने बहुत सारी वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर की है, आपको जो भी अच्छी लगती है, ऐसे कमेंट आते हैं कि कौन सा लगाएं कौन सा ना लगाएं, बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं आप लोग। तो आपको जो भी अच्छी लगती है, जो भी इंग्रेडिएंट्स आपको ईजिली मिल जाती है तो आप उसे ईजिली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि सारी रेमेडीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी है और इफेक्टिव है। तो आप देखिए, मैं अपने बालों पे इसे यूज़ करती हूँ और मेरे बाल काफ़ी you know healthy भी हैं और ये काले भी हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है मेरे बाल दो चार बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए थे, तो मैंने अपने बालों पे ये सारी चीज़ें काम करना शुरू कर दिया और ये बहुत ही अच्छे से वर्क किया है। तो आपके भी बाल आप काले कर सकते हैं और सफ़ेद बालों की समस्या आपको भी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं और देखते हैं इसे सरसों के तेल में बनाना है और अमेजिंग से आपको रिजल्ट भी मिलने वाला है। सो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल को ज़रूर करिएगा सब्सक्राइब। अगर आप लोगों को ऐसी वीडियोस पसंद आती है जो हेयर केयर से है रिलेटेड तो ज़रूर करिए सब्सक्राइब। हम आ गए हैं अपने किचन में और आपको यहाँ पे इसे बहुत ही आसानी से बनाना है। सबसे पहले आपको लेना है यहाँ पे नारियल का तेल। दोस्तों नारियल के तेल में ही इसे बनाइए, या फिर आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे नारियल का तेल ले रही हूँ। तो इस तरह से आपको नारियल का तेल ले लेना है और जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैं आप लोगों को बताऊंगी दोस्तों ये बहुत ही कमाल की हैं। तो थोड़ा सा तेल को हमें गुनगुना गर्म करना है। वैसे तो आप इसे दो प्रोसीजर से बना सकते हैं इस हेयर ऑयल को। अगर आपके बाल तेज़ी से सफ़ेद हो रहे हैं, बालों को बालों में ग्रोथ नहीं है, बाल सफ़ेद होने के बहुत सारे कारण होते हैं जिससे हमें बचना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं लेकर आई हूँ, ये है कलौंजी। कलौंजी का जो पाउडर है, यहाँ पे हम एक से दो चम्मच इसमें कलौंजी पाउडर ऐड कर देंगे। कुछ इस तरह से नारियल के तेल में आपको कलौंजी पाउडर ऐड करना है। कलौंजी हमारे स्कैल्प में जाके जड़ों में इसे एकदम से हेयर फॉलिकल को स्ट्रांग बनाती है। साथ ही साथ हमारे बालों में जो मेलेनिन पिगमेंट होता है उसे ये इंक्रीज करने का बहुत अच्छा सा काम करती है। इस तरह से जब आप कलौंजी को इसमें ऐड कर लेंगे तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों के लिए आज एक बहुत ही स्पेशल जड़ी बूटी लेकर आई हूँ। गैस के फ्लेम को यहाँ पे हमने बंद कर देना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसे कि बला कहा जाता है, इसे बला कहा जाता है। दोस्तों ये बहुत ही आसानी से आपको पंसारी की दुकान में मिल जाएगी। जैसे कि आप इनकी जटाएँ देख रहे हो ना फ्रेंड्स, ये ये देखिए ये इसकी जटाएँ हैं और साथ ही साथ ये कुछ इस तरह के प्लांट्स होता है और ये आपको पंसारी की दुकान से आराम से मिल जाएगी। अगर आपको नहीं मिलती है तो ये आप ऑनलाइन भी इसका पाउडर भी मिलता है, तो पाउडर भी आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे पूरा बला लेकर आई हूँ मैं, जो कि हमारे बालों को एक्सट्रीमली हेयर ग्रोथ प्रोवाइड करती है। हमारे बालों से जितने भी डिसऑर्डर होती है स्कैल्प से उसे रिमूव करती है बला। और जब आप इसे कलौंजी में और नारियल के तेल में मिलाकर लगाते हैं तब आपके बाल बहुत ही अच्छे से ये काले बना के रखता है। और इस हेयर ऑयल को प्रिपेयर करके आप ज़रूर लगाइए, इससे आपको बहुत अच्छा सा बेनिफिट भी मिलेगा। इसलिए क्योंकि फ्रेंड्स ये जो चीज़ें हैं ये नेचुरल है, घरेलू चीज़ें हैं और ये बहुत ही आसानी से हमें ये सारी चीज़ें मिल जाती है। मैं आप लोगों के लिए हमेशा स्टडी करती हूँ, उसके बाद मैं अपने वीडियोस को अपलोड करती हूँ। फ्रेंड्स देखिए ये आप कुछ इस तरह की you know जिस जिस तरह की ये बेल होती है, लताएँ होती है, बिल्कुल उस तरह की है और ये ख़राब नहीं होती है। जो जड़ी बूटियाँ होती है ये सालों साल रखी जाती हैं और इस तरह से अगर आपने ऑयल में बना के लगाना शुरू कर दिया तो आपके बाल जो है सफ़ेद हो चुके हैं। ये बहुत अच्छा काम करती हैं रिवर्स करने का, बालों में बहुत ही अच्छे से स्ट्रेंथन भी आ जाती है, बाल हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है ये बला। आपको यहाँ पे बला को कट कर लेना है, तो मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा सबसे पहले कट करूँगी। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारी जो जड़ी बूटियाँ होती हैं, अगर पंसारी की दुकान में आप जब you know तेल वगैरह लेने जाते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत ही आ, अच्छी मात्रा में ये बला यूज़ किया जाता है। उस तेल को ना हम दो प्रोसीजर से बना सकते हैं। बला और कलौंजी को आप इस तरह से डाल के रख दीजिए, इसमें आप जटामासी डाल दीजिए और इसमें भर के एक कांच के बॉटल में आप तेल भर दीजिए और इसका सूरज की रोशनी में आपको ये तेल रख देना है। जैसे जैसे सूरज की रोशनी आपकी इस तेल पे पड़ेगी, जैसे हम कोई अचार वगैरह बनाते हैं ना, उस तरह का जो प्रोसीजर होता है, बिल्कुल इसी तरह का प्रोसीजर अगर आप करेंगे, ऑयल को रख देंगे धूप में बिना गैस के फ्लेम को जलाए हुए, तो भी, भी आपका जो तेल है ये बहुत ही अच्छा तेल बनके रेडी होगा, जो सफ़ेद बालों के लिए सबसे रामबाण उपाय है। बालों में सफ़ेदी आ गई है किसी भी कारण से, ये आपके बालों को ट्रीट करेगा, नॉरिशमेंट देगा और बालों को लंबे समय तक काला भी बनाए रखेगा। तो इन इन सारी चीज़ों को अगर आपने शुरू कर दिया है लगाना तो आपके बाल बहुत ही अच्छे काले ही बने रहेंगे। अगर दो फ्रेंड्स अगर आपके बाल जो हैं वो सफ़ेद होना शुरू हो गए तो उन सारी चीज़ों से ये रिवर्स भी करेगा। तो देखिए ये जड़ी बूटियाँ आपने बहुत बार देखी होगी, लेकिन आपको नाम नहीं पता होगा कि क्या है वो। इसका पाउडर भी आप बना सकते हो और इस बला को इस तरह से यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं गैस के फ्लेम को थोड़ा सा ऑन करूँगी और इस बला को मैं थोड़ा कट कट करके पीसेस में इसे मैं डालने वाली हूँ। तो देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे इसे कट कर रही हूँ। इस तरह से आपको इस तरह से कट करके नारियल के तेल में इसे डाल देना है और थोड़ा सा हल्का सा इसे हम you know पका लेंगे, क्योंकि मैं अभी ये इंस्टेंटली बना रही हूँ। अगर आप इसे प्रोसीजर वाइज अगर सूरज की धूप में किरणों में अगर रख के बनाते हैं तो भी, भी बहुत अच्छा सा ये फ़र्क देखने के लिए मिलता है। और मुझे अभी ये इंस्टेंटली हेयर ऑयल प्रिपेयर करना है, इसलिए मैं इस तरह से इसे कट करके छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से डाल दिया है। थोड़ा सा हम क्या करेंगे, यहाँ पे नारियल के तेल को जो कलौंजी पाउडर हमने इसमें डाली है, इसी के साथ में आपको बला को डालना होता है। मैंने कहा आपसे आप कलौंजी डाल सकते हैं, मैं आपको ऑप्शन दे रही हूँ, चाहे तो आप जटामासी भी डाल सकते हैं। तो जटामासी डालिए या फिर कलौंजी डालिए, कलौंजी का पाउडर, दोनों चीज़ों से बालों की मेलानिन प्रोडक्शन अच्छी होती है। साथ ही साथ बला जब हम इसमें ऐड करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा सा प्लांट बेस्ड हमारा जो ये नेचुरल हेयर ऑयल बन के रेडी होता है, ये आपके बालों को लंबे समय तक काला बनाएगा। साथ ही साथ दोस्तों इसका एक बहुत अच्छा सा जो मैंने महसूस किया है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि बहुत अच्छा सा ये स्ट्रेस फ्री ऑयल है एक तरह से अगर देखा जाए तो। ये स्ट्रेस फ्री ऑयल है। जब आपको अगर नींद नहीं आती है रात में, ऑयलिंग करके इस बला और इस तरह से ऑयलिंग करिए, इस बला के जो भी तत्व होते हैं वो हमारे जब बालों में जाते हैं, स्कैल्प में जाते हैं जब हमारे, तो ये बहुत अच्छा सा एक बोलते हैं ना स्ट्रेस फ्री ऑयल बन के हमारा रेडी होता है और हम बहुत ही अच्छी सी नींद आती है। और आप दोस्तों इसे स्किन पे भी यूज़ किया जाता है बला को। बहुत सारे लोग अस्थमा के जो पेशेंट होते हैं बला का यूज़ किया जाता है उन तो उनको, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा रामबाण उपाय है ये। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि एक ही चीज़ you know ये जड़ी बूटी ऐसी है कि आपको बहुत सारे फ़ायदे दिलाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए अब हम इसे थोड़ा सा हल्के से चला लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इस तरह से इसे हल्के से इस तरह मिला लेना है। जब ये ठंडा हो जाए, इंस्टेंट भी आप इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। ये देखिए सारे के सारे जो तत्व हैं इसमें इन्फ्यूज्ड हो जाए तो हम इसे अपने बालों पे लगाना शुरू करेंगे। और मैं इसे कंटेनर में भर के फिल करके भी रखूँगी। जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसे अपने बालों पे अप्लाई करना शुरू करिए। और फ्रेंड्स आज की diy होम रेमेडी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, क्योंकि मैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप लोगों के लिए सर्च करती हूँ। और आप लोगों को पता है मेरे नाना जी जो आयुर्वेदिक के डॉक्टर हैं, मेरी मम्मी और मेरे नाना जी, उनसे हर एक चीज़ मैं आप लोगों के साथ में पूछ के हर एक चीज़ शेयर करती हूँ जो काफ़ी इफेक्टिवली होता है। बहुत सारे लोग यूट्यूब पर नहीं बताते, बट मैं सर्च करती हूँ और उनसे पूछती हूँ, फिर उसके बाद ही ये सारी वीडियोज़ अपलोड होती है। तो दोस्तों ज़रूर करिएगा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अगर आप नए हैं दोस्तों। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Tata bye bye, have a great day, have a nice day. Like ज़रूर देना, इतनी मेहनत से जो मैंने आप लोगों के लिए ये रेमेडी शेयर किया इसे ज़रूर अप्लाई करिए, आपके बाल उम्र भर के लिए काले बने रहेंगे, ये गारंटी है और ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है दोस्तों।